हेलो दोस्तों, welcome to cloud learning. I hope you are learning well और काफ़ी कुछ अच्छा सा लर्न कर लिया होगा अब तक, कुछ प्रैक्टिस कर लिया होगा। और आज का ये वीडियो है हिंदी सीरीज़ का, और इस वीडियो में मैं आप लोगों के लिए लाया हूँ अनदर इंटरेस्टिंग टॉपिक। और टॉपिक है जो शायद स्टार्टिंग में होना चाहिए था, बट स्टार्टिंग में नहीं आया, एंड में आया, देर से आया, लेकिन आया तो अच्छा है। Uh, you should know about this. And the topic is what is cloud computing. So काफ़ी लोगों को हो सकता है कुछ आइडिया हो, और हो सकता है कुछ कंसेप्ट में कुछ कमी हो, या कुछ अगर कुछ ऐड हो सकता है तो वो चीज़ क्लैरिटी आ जाए, तो कुछ अगर डाउट है तो वो क्लैरिटी आ जाए। तो अगर ये वीडियो आप देख रहे हो तो ये वीडियो पूरा देखना, कुछ मिस मत करो, ताकि आपको कुछ ना कुछ आपका ज़रूर ऐड होगा, दैट आई बिलीव। और जैसे कि ये दो सीरीज़ अपनी चल ही रही हैं, तो इसमें हम लोगों ने हिंदी की सीरीज़ में काफ़ी कुछ ऑलमोस्ट इस कोर्स का कवर कर लिया है। एक प्राइसिंग का वीडियो रहता है, प्राइसिंग का वीडियो बहुत जल्दी मैं लेके आऊँगा। और उसके बाद एक दो वीडियो ध्यान में आ रहे हैं, एक दो टॉपिक ध्यान में आ रहे हैं जो शायद रह गया है अभी, डायनामो डीबी का और इलास्टिक कैशे। ये दो वीडियो अगर नहीं बनाया हुआ है, नहीं कवर किया हुआ है, तो मैं इसमें कवर कर दूंगा, और उसके बाद ये आपका कोर्स कंप्लीट हो जाएगा हिंदी सीरीज़ के लिए। तो हिंदी में aws का ये वीडियोस देखने के बाद आप अपने इस कोर्स के लिए सर्टिफिकेशन के लिए जा सकते हो। कुछ टिप्स रहेंगी, लाइक एफ ए क्यू पे जाना, कुछ एफ ए क्यू पढ़ लेना, कुछ टॉपिक्स का थोड़ा सा डिटेल्स। अगर आप सिर्फ टॉपिक खोलोगे, कोई भी टॉपिक अगर आपको पढ़ना है, अगर ec2 पढ़ना है तो A C A W S dot Amazon slash dot com E C two पे जाओ, स्लैश ई सी टू लिख दो, और उसके बाद ई सी टू का आपके पास पेज खुल जाएगा, और जस्ट गो थ्रू कर लो एक बार। तो इस तरीके से अगर गो थ्रू कर लेते हो तो वो काफ़ी हेल्प करता है, क्योंकि चीज़ें आपको क्लैरिटी आ गई, कंसेप्ट पता लग गया। इसके बाद अगर ये सब टॉपिक्स एक बार गो थ्रू कर लेते हो तो आपको काफ़ी इजी हो जाएगा। ठीक है, तो आज के टॉपिक पे आते हैं, what is cloud computing. और जब भी आप कोई कोर्स स्टार्ट करते हो cloud computing का, तो ये वीडियो ज़रूर देखना चाहिए, तो इसलिए मैं आपके पास ये वीडियो लेके आया हूँ। और इसके लिए क्या किया है, एक प्रेजेंटेशन बनाया है मैंने, वो प्रेजेंटेशन आपके साथ शेयर करता हूँ, और ज़्यादा टाइम ना लेते हुए ये प्रेजेंटेशन को स्टार्ट करते हैं।
तो what is cloud computing? Cloud computing करता क्या है दोस्तों, एक बार कंसेप्ट अपना समझते हैं। क्या है कि by which we can access the application और utilities over the internet. ठीक है, तो अगर आपको सर्वर चाहिए तो सपोज करो आपको एक सर्वर चाहिए, तो आप उस सर्वर को एज ए यूटिलिटी यूज़ कर सकते हो और वो आपको इंटरनेट पे अवेलेबल हो जाएगा। जैसा कि हम लोगों ने देखा ही है कि आपको, आपको सर्वर चाहिए, आपने एक ec2 का इंस्टेंस बनाया और वो सर्वर आपके लिए अवेलेबल हो गया। आपको फिजिकल कुछ भी हार्डवेयर सेटअप करने का ज़रूरत नहीं है, डायरेक्ट आपने लिया, उसको बनाया, कोई हार्डवेयर सेटअप नहीं किया, कोई ओएस इंस्टॉलेशन नहीं किया, वो बने बनाए टेम्पलेट्स के साथ आपको मिल गया। आपने क्या किया, आपने उस एप्लीकेशन को एज ए यूटिलिटी यूज़ कर लिया। It allows us to create, configure and customize applications online. तो सारा काम आप क्या कर सकते हो, ऑनलाइन कर सकते हो, इंटरनेट पे आप कंसोल एक्सेस कर सकते हो। उसके बाद जो भी आप सेटिंग करना चाहो या क्रिएट करना चाहो वो कर सकते हो। आपको डेटाबेस की ज़रूरत है, आपने एक डेटाबेस सर्विस में गए और डेटाबेस क्रिएट कर दिया। आपको सर्वर की ज़रूरत है, आपने सर्वर क्रिएट कर दिया। आपको मेलिंग एनवायरनमेंट सेटअप करना है तो आप वर्क मेल के सर्विस में गए, आपने वहाँ पे वो सेटअप कर दिया। तो इस तरीके से सभी की सभी सर्विसेज आपको स्टोरेज चाहिए, आपको स्टोरेज आपने ऑनलाइन कॉन्फ़िगर कर दिया। तो सारी सर्विसेज आपको ऑनलाइन इंटरनेट पे वाया कंसोल अवेलेबल है। तो दिस इज cloud computing. कुछ भी आपको चाहिए आप उसको एक्सेस कर सकते हो। जैसे with cloud computing users can access database resources via the internet from anywhere for us as long as they need without worrying about the maintenance और मैनेजमेंट ऑफ एक्चुअल रिसोर्सेज। क्योंकि रिसोर्सेज चाहिए तो रिसोर्सेज तो ऑलरेडी लगे हुए हैं ना, रिसोर्सेज तो वहाँ पे भी चाहिए होगा। ऐसा तो नहीं है कि अगर आपको सर्वर चाहिए तो उनको सर्वर सेटअप नहीं करना पड़ेगा, cloud में अपने आप ही सेटअप हो जाएगा। सब कुछ सेटअप है, लेकिन वो अब डेटा सेंटर आपकी लोकेशन पर ना होकर, डेटा सेंटर अभी भी है लेकिन आपकी लोकेशन पर नहीं है, वो कहाँ पे है, वो किस रिमोट लोकेशंस पे रख दिया। पूरे वर्ल्ड वाइड वो रिमोट लोकेशंस पे आपके डेटा सेंटर सेटअप कर दिए और उन डेटा सेंटर्स का एक्सेस आपको कंसोल के थ्रू दे दिया। तो इस तरीके से दोस्तों cloud computing काम करती है। What is cloud? The term cloud refers to a network or cloud. In other words, we can say that cloud is something which is present at remote location. मतलब आपके पास नहीं, जैसे बादलों को आप टच नहीं कर सकते, इसी तरीके से आप इसको टच नहीं कर सकते। आप इसको सिर्फ देख रहे हो कि हाँ ठीक है यहाँ पर है और वहाँ से आप रिसोर्सेज को एक्सेस कर सकते हो। Cloud can provide services over network, that is on public network और in private network, like like WAN, LAN और वीपीएन। तो हमने देखा कि वीपीएन के थ्रू आप सर्वर्स को कनेक्ट कर सकते हो या उनको लैन के थ्रू भी सेटअप कर सकते हो, पब्लिक नेटवर्क बना सकते हो या प्राइवेट नेटवर्क बना सकते हो, वीपीसी के थ्रू आप बना सकते हो काम।
एप्लीकेशन जैसे ईमेल, वेब कॉन्फ्रेंसिंग, ये सब एप्लीकेशन कहाँ रन करेंगे? आपकी cloud के अंदर ही रन कर रही हैं। It offers data storage, infra applications, ये सब हमको मालूम है, आप लोगों ने देख चुके हो। कॉम्बिनेशन ऑफ सॉफ्टवेयर और हार्डवेयर, क्योंकि हार्डवेयर भी सेटअप है और हार्डवेयर के ऊपर एप्लीकेशन सेटअप है, तो आपको हार्डवेयर भी मिल जाता है इंफ्रा एज ए सर्विस के एग्जांपल के थ्रू, और सॉफ्टवेयर भी मिल जाता है। जैसे अगर आपको एसक्यूएल सर्वर चाहिए या कुछ डेटाबेस चाहिए या कोई ईमेल एप्लीकेशन चाहिए, वो सब आपको मिल जाएगी इसके थ्रू, एज ए सॉफ्टवेयर भी मिल जाएगा। सो cloud computing का आर्किटेक्चर, आर्किटेक्चर देख लेते हैं किस तरीके से है। तो हो क्या रहा है, देखो मैं वो जो आपको बताया, डेटा सेंटर अभी भी है, लेकिन वो जो कंपनीज प्रोवाइड कर रही हैं उन कंपनीज ने अलग-अलग लोकेशन पे सेटअप कर दिए हैं। जैसे aws का एग्जांपल लेता हूँ, अमेजन का या माइक्रोसॉफ्ट का edureka. उसने क्या किया, आपको इंडिया में एक डेटा सेंटर सेटअप कर दिया मुंबई लोकेशन में, एक सिंगापुर में कर दिया, एक तीन डेटा सेंटर यूएस में सेटअप कर दिए, आ, एक सेंटर ऑस्ट्रेलिया में सेटअप कर दिया। इस तरीके से ऐसे ऐसे डेटा सेंटर्स उन्होंने यहाँ पे सेटअप कर दिए, जिसमें आपका इंफ्रा भी है, एप्लीकेशंस भी है और स्टोरेज भी है। और ये सारी एप्लीकेशंस, वेब एप्लीकेशन भी आप यहाँ पे होस्ट कर रहे हो। और ये सारी एप्लीकेशंस किसके थ्रू एक्सेस कर सकते हो? अगर कोई आप रिमोट पे बैठे हो, कंप्यूटर से कनेक्टेड हो, कर सकते हो एक्सेस। फ़ोन पर हो, फ़ोन से कर सकते हो एक्सेस। मोबाइल पर हो, मोबाइल से जाएगा। तो इस तरीके से आप ये सारी सर्विसेज को एक्सेस कर सकते हो। बेसिक कंसेप्ट्स क्या क्या है, डिप्लॉयमेंट मॉडल है, सर्विस मॉडल है, आप इजीली इनको एक्सेस कर सकते हो। तो डिप्लॉयमेंट मॉडल क्या है? डिप्लॉय मॉडल, डिप्लॉयमेंट मॉडल है कि आपका जो cloud है वो किस तरीके से सेटअप है, मतलब पब्लिक सेटअप है, प्राइवेट सेटअप है, हाइब्रिड है या कम्युनिटी है। इसका मतलब हो गया कि वीपीसी की बात कर रहे हैं कि हमने अपना नेटवर्क किस तरीके से सेटअप किया हुआ है, वो पब्लिकली अवेलेबल है या पब्लिकली सेटअप है, यानी कोई भी एक्सेस कर सकता है। प्राइवेट cloud है, यानी सिर्फ आपकी कंपनी का नेटवर्क है और आपने आइसोलेटेड कर रखा है बाकी नेटवर्क से, उसको और कोई एक्सेस नहीं कर सकता, सिर्फ आप ही की कंपनी एक्सेस कर सकती है। हाइब्रिड cloud है, मतलब कुछ पब्लिक भी है और कुछ प्राइवेट सबनेट भी है, यानी कुछ सर्वर्स पब्लिकली इंटरनेट पे एक्सेसिबल है और कुछ प्राइवेट हैं जो सिर्फ आपकी कंपनी के नेटवर्क से ही एक्सेस हो सकते हैं। कम्युनिटी यानी वेबसाइट का कुछ आपने सेटअप किया हुआ है, कुछ सोशल मीडिया से रिलेटेड है, तो आपका वो कम्युनिटी cloud हो गया।
तो जैसे यहाँ पे लिखा हुआ भी आप देखोगे कि पब्लिक cloud है वो किसी भी, ये लेस सिक्योर है क्योंकि इंटरनेट पे अवेलेबल है, तो एक्सेस या होने का चांसेस इसमें बढ़ जाता है। जैसे ईमेल, ईमेल एक एग्जांपल है, जैसे जीमेल का आपका मेल यूज़ करते हो या याहू मेल यूज़ करते हो, आपने कोई सर्वर तो सेटअप किया नहीं, वो तो सिर्फ आपने, आप उनके सर्विसेज को एक्सेस करते हो, बट वो जो सर्वर सेटअप है वो कहीं तो सेटअप है, तो वो डेटा सेंटर्स में सेटअप है, तो वो पब्लिक cloud का एग्जांपल है, ईमेल हो गया जैसे जीमेल या याहू का। प्राइवेट cloud क्या है? प्राइवेट cloud सिर्फ आपकी कंपनी के एम्प्लॉय ही या कंपनी का जो नेटवर्क है वही लोग एक्सेस कर सकते हैं। Private cloud allows system and services to be accessible within organisation. तो ये जो ऑर्गेनाइजेशन के एम्प्लॉय हैं सिर्फ वही करेंगे, आइसोलेटेड नेटवर्क हो गया, ऐसा नहीं है कि कोई भी गया और इंटरनेट से एक्सेस कर लिया, वो चीज़ नहीं है, आपका सेफ है, तो ये मोर सिक्योर है, ठीक है, क्योंकि इसमें सिक्योरिटी आपका यहाँ पे बढ़ गया क्योंकि ये प्राइवेट है और बाकी सब एक्सटर्नल ट्रैफिक इसमें ब्लॉक्ड है। कम्युनिटी cloud है, ये क्या करेगा, सिस्टम एंड सर्विसेज को एक्सेसिबल कर देगा बाय ग्रुप ऑफ ऑर्गेनाइजेशन, मतलब नंबर ऑफ कंपनीज उस नेटवर्क को एक्सेस कर सकती हैं, तो नंबर ऑफ कंपनीज के लिए ये या नंबर ऑफ ऑर्गेनाइजेशन के लिए ये अवेलेबल हो गया। हाइब्रिड cloud पब्लिक भी है और प्राइवेट भी है। जैसे मैं बताया आपको कि पब्लिक सर्वर भी आपको आ, कुछ सर्वर्स होंगे जो आपकी पब्लिक प्राइवेट पे होंगे, पब्लिकली अवेलेबल होंगे, लाइक ईमेल सर्विस हो गई या जो भी आप सेटअप करना चाहते हो वो पब्लिकली इंटरनेट पे एक्सेसिबल होंगे। लेकिन जो क्रिटिकल सर्विसेज है, क्रिटिकल एक्टिविटीज़ है, उनको आप नहीं चाहते कि आप किसी के साथ शेयर करो, आपने उसको प्राइवेट cloud के अंदर रख दिया। सर्विस मॉडल क्या क्या है, सर्विस मॉडल देख लेते हैं दोस्तों। तीन चीज़ें होती हैं, इंफ्रा एज ए सर्विस काम करता है, प्लेटफॉर्म एज ए सर्विस काम करता है या सॉफ्टवेयर एज ए सर्विस काम करता है। तो आयास पास सास, इसका क्या मतलब है? इंफ्रा एज ए सर्विस का मतलब हो गया कि आपको सर्वर चाहिए, आपको अपनी कंपनी के लिए सर्वर या हार्डवेयर सेटअप करना है, हार्डवेयर सेटअप करना है और जितना आप हार्डवेयर यूज़ करो उसका आप पे कर दो, ठीक है। तो this is an example of infra as a service. आपने क्या किया, आपको दस सर्वर चाहिए थे, उसमें स्टोरेज चाहिए थे, जितनी आपने सर्वर लिए जितनी स्टोरेज लिए, फिजिकल मशीन्स मतलब आपको वो, या वर्चुअल मशीन्स कह सकते हो, वो आपको प्रोवाइड कर देगा, ठीक है। जितनी डिमांड है उतना। अगर आपको आज दो सर्वर चाहिए थे, आपने आज दो ले लिए, फिर आपको दो और सर्वर चाहिए थे, आपने दो और ले लिए, टोटल चार सर्वर हो गए। आप चार सर्वर को जितना यूज़ करो उतना ही पे कर रहे हो। तो आपने क्या किया, आप अपने इंफ्रा को यूज़ कर रहे हो, है ना, उस पर आप जो भी एप्लीकेशन डालना चाहते हो वो कर सकते हो। तो infra as a service usually bill based on uses, जितना आपने यूज़ करोगे, पे पर यूज़ का फंडा है, जितना आप यूज़ करोगे उतना आपको पे करना। multitenant वर्चुअलाइज एनवायरनमेंट, यानी आपके प्रोसेसर हैं, सीपीयू हैं, वो एक शेयर्ड पूल भी बना देते हैं। तो अगर आपको वो शेयर्ड पूल में से दे देंगे, जितना आपको रिसोर्स चाहिए उतना दे देंगे, तो वो आपका प्राइसिंग थोड़ा कम हो जाएगा इसमें। तो multitenant मतलब एक ही चीज़ आपको, जैसे दस सी पी यू है या मैं कह सकता हूँ थाउजेंड सी पी यू का पूल है, और उस शेयर्ड पूल में से जिस ऑर्गेनाइजेशन को ज़रूरत पड़ा तो उसको दे दिया, जब उसको नहीं ज़रूरत पड़ेगा तो वो रिलीज़ में रहेगा। इसका बेनिफिट कहाँ पर है, आपको चार्जेस में मिलना है। ये चीज़ आप फिजिकल मशीन में नहीं कर सकते, फिजिकल में तो जो लगा हुआ है वो लगा हुआ है, डेडिकेटेड है। तो ये चीज़ आपको वर्चुअल में, जो वर्चुअलाइजेशन आया था वी एम वेयर में, वहाँ पे एडवांटेज आया। और वर्चुअलाइजेशन का ही इन्हांस रूप मैं कह सकता हूँ, इन्हांस शेप में अगर आप देखोगे तो वो आ गया आपका cloud. क्योंकि जब वर्चुअलाइजेशन आया था वी एम वेयर, आप लोगों ने काफ़ी देखा होगा, तो उसमें क्या हुआ, पहले अलग-अलग फिजिकल सर्वर बनाने पड़ते थे जो ट्रेडिशनल एनवायरनमेंट होता था। लेकिन उसके बाद क्या हुआ, एक, एक, एक आपको मैं यहाँ पे पिक्चर दिखाना चाहता हूँ। जैसे अगर हम, मैं आपको ड्रॉ करके दिखाऊँ, इसमें क्या होता था कि अगर हम जस्ट एक मिनट, ओके, सो क्या करते थे, फिजिक पहले ट्रेडिशनल होता था तो उसमें क्या होता था, आप अलग-अलग सर्वर बनाते रहते थे, आपको जितने सर्वर चाहिए थे आप बना देते थे। आपको ईमेल चाहिए थी तो ईमेल का बना दिया आपने, आपको विंडोज़ सर्वर चाहिए था आपने विंडोज़ का बना दिया, है ना। उस पर जो भी सर्विसेज आपने डाल दी थी वो डाल दिया था। ऐसे काम करता था जितने भी सर्वर हैं, ठीक है। अब ये एफ टी पी सर्वर चाहिए था, आपने एफ टी पी ले लिया। ऐसे पहले काम करता था। आपने कोई वेबसाइट होस्ट करनी थी, आपने इस पे सर्वर को लिया और इस पे आपने वेबसाइट होस्ट कर दी अपनी कंपनी की। अब ये टोटल आपके इस तरीके से जितने भी आपके सर्वर थे वो सर्वर आपके सेटअप हो गए। अब ये चार सर्वर है, चारों फिजिकल सर्वर है, चारों पे डेडिकेटेड लगा। लेकिन उसके बाद क्या हुआ, एक नया चीज़ आया जिसको बोलते थे वी एम वेयर। इसने भी काफ़ी ज़्यादा मार्केट में चेंज किया, क्योंकि हुआ क्या, अगर आपके इस तरीके से हंड्रेड सर्वर हैं तो हंड्रेड सर्वर की मेंटेनेंस काफ़ी ज़्यादा हो जाती थी। लेकिन इन्होंने क्या किया, वी एम वेयर के आने के बाद सिर्फ एक ही सर्वर की ज़रूरत रही आपको, ज़्यादा सर्वर की ज़रूरत नहीं रही, एक ही सर्वर की ज़रूरत रही। तो उसमें क्या हुआ, सॉरी, आपने एक लार्ज कॉन्फ़िगरेशन का सर्वर ले लिया, जिसको बोलते थे वी एम वेयर सर्वर। इस पर आपने क्या किया, एक ई एस एक्स इंस्टॉल कर देते थे जो ओ एस रहता है, ठीक है, और उसके ऊपर आपके मल्टीपल सर्वर्स इंस्टॉल हो जाते थे एक ही वी एम में। तो इसमें क्या हुआ, इसमें रैम लगा दी आपने, हंड्रेड जी बी की रैम लगा दी, तो कॉन्फ़िगरेशन ज़्यादा हो गई। अब आपने चार सर्वर हैं आपने, या जितने भी सर्वर्स हैं आपके, जितनी जिसको रिक्वायरमेंट है उसके अकॉर्डिंगली यहाँ पे ये सर्वर्स में डिस्ट्रीब्यूट कर दिया। और तो ये आपका लार्ज एक वन फिजिकल मशीन है, ये फिजिकल था और इसके बाद ये सारे सर्वर्स हो गए वर्चुअल। तो सॉरी अगर उतना क्लियर ना हो, लेकिन कंसेप्ट है। अगर आप देखो तो आपके वन टू थ्री फोर आपने हंड्रेड सर्वर्स पे होस्ट कर दिए, तो इससे फ़ायदा क्या हुआ कि आपको सिर्फ एक ही सर्वर को मैनेज करना पड़ा, या इसका क्लस्टर पार्टनर ज़्यादा से ज़्यादा मैनेज करना पड़ा तो दो सर्वर हो गए। तो डेटा सेंटर में स्पेस आपका कम लगा, आपकी मेंटेनेंस का कॉस्ट मेंटेनेंस कम हो गई, और जब मेंटेनेंस कम हो गई तो आपको उसका अल्टीमेटली काफ़ी एडवांटेज हुआ, हर कॉस्ट सेविंग भी हुआ, मेंटेनेंस कम हुआ तो कॉस्ट सेविंग बच हुआ, आपको मेंटेनेंस कम पड़ा करना पड़ेगा तो इंजीनियर कम लगाने पड़ेंगे, और सर्वर्स इजीली मैनेज करना इजी हो गया क्योंकि आप इसको जस्ट शट डाउन कर सकते हो, अप कर सकते हो बहुत सिंपली, नया सर्वर क्रिएट कर सकते हो, और वर्चुअल है तो हार्ड डिस्क में स्टोर हो जाता था। तो इस तरीके से दोस्तों ये बहुत चला वी एम वेयर का। लेकिन वी एम वेयर का में भी क्या था, वी एम वेयर में भी आपको मैनेज तो करना ही पड़ेगा ना, आ, ऐसा तो नहीं है कि मैनेज नहीं करना पड़ेगा वो सर्वर्स को। लेकिन जब से cloud आया तो आपको डेटा सेंटर की ज़रूरत ही ख़त्म हो गया, डेटा सेंटर्स आपको चाहिए ही नहीं इतना। तो इस चीज़ का बहुत फ़ायदा हुआ। और अब जो डेटा सेंटर है वो properly proper big professional companies manage कर रही हैं, तो उससे काफ़ी ज़्यादा चला। जैसे 2006 में आपका अमेज़न आया था, अमेज़न ने 2006 में लॉन्च किया पब्लिक cloud, और फिर उसके बाद माइक्रोसॉफ्ट एजूरे भी आया है, काफ़ी चला है। तो ये लोग इंफ्रा एज ए सर्विस का या प्लेटफॉर्म एज ए सर्विस, जैसे अगर आपको एसक्यूएल की एप्लीकेशन चाहिए तो आप इजीली इस पर सेटअप कर सकते हो। तो PaaS provide the run time environment for application development and deployment tools. Like आप पी एच पी डेवलपर हो तो आपको सारा मशीन सेटअप करने का जरूरत नहीं है, बस आप एक पी एच पी का एनवायरनमेंट सेटअप कर दो इलास्टिक बीन स्टॉक में जाके, और उसके बाद अपना कोड अपलोड करो, जस्ट कोड पे काम करो। मतलब आप फोकस करोगे अपनी चीज़ों पे कि अगर आप कोड पे काम करते हो, प्रोग्रामर हो, तो सिर्फ कोडिंग पे ध्यान दो। जो इंफ्रा का पार्ट है वो सारा पार्ट किसने टेक केयर कर लिया, cloud के सर्विस प्रोवाइडर्स ने। तो अगर आप देखोगे इंफ्रा के या पास के एग्जांपल देखोगे तो अमेजन काफ़ी टॉप पे है, अमेजन ने सबसे पहले स्टार्ट किया था, उसके बाद अजूरे है, गूगल भी है, और बाकी ये सब सर्विस प्रोवाइडर्स भी यहाँ पर हैं। एक चीज़ होती है दोस्तों सॉफ्टवेयर एज ए सर्विस, जिसमें आप क्या करते हो, SaaS model allows to use software application as a service. आप facebook यूज़ करो तो facebook क्या है, Facebook is example of SaaS. SaaS is a software delivery methodology that provide licensed multi-tenant access to software and its function remotely as a web server. मतलब आपको कुछ एप्लीकेशन सेटअप करने की जरूरत नहीं है। बेनिफिट्स वही हैं, usually bill based on uses, multi tenant environment और हाईली स्केलेबल। आप बढ़ाना चाहते हो कभी भी बढ़ा सकते हो उसको।
सास के एग्जांपल हैं जैसे सेल्स फोर्स डॉट कॉम है, शेयर पॉइंट आप लोगों ने काफ़ी देखा होगा, पोस्टनी है, स्पैमिंग और उसके लिए काफ़ी यूज़ होता है, facebook है। facebook तो बहुत बड़ा एग्जांपल है सास के लिए कि आप लोग यूज़ करते हो, कितना एप्लीकेशन को यूज़ करते हो। शेयर पॉइंट को भी काफ़ी लोग यूज़ करते हैं, एम एस ऑफिस को भी आजकल विंडोज़ भी एम एस वर्ड भी ऑनलाइन आ गया, सिर्फ इंटरनेट पे ऑफिस खोलो और वो ऑफिस लॉन्च हो जाएगा। तो वो आप software as a service use करो, अब आपको सॉफ्टवेयर इंस्टॉल नहीं करना पड़ा, आप सिर्फ गूगल पे लिंक खोला, इंटरनेट पे लिंक खोला और आपने एक्सेस कर ली सर्विस। तो ये कुछ एग्जांपल हैं, जैसे अगर आप यूज़ कर रहे होंगे, जैसे यूट्यूब तो आप देख ही रहे हो, तो यूट्यूब भी एक cloud की एप्लीकेशन है या सास का एग्जांपल है। बॉक्स है, ड्रॉप बॉक्स, एवरनोट, स्काइप। अब देखो आप सारी एप्लीकेशंस ही हैं, facebook, लिंक्डइन, जीमेल, सब cloud की एप्लीकेशंस हैं। और आप देख सकते हो कि इतनी एप्लीकेशंस में काफ़ी सारी एप्लीकेशन आप ऑलरेडी यूज़ कर रहे होंगे, जैसे अमेजन है, ईबे है, फ्लिपकार्ट है, ये सब फ-, अ, सिर्फ cloud के ही एप्लीकेशन के एग्जांपल हैं। और आप देख सकते हो कि cloud हमको किस तरीके से हमारी लाइफ में एंटर कर चुका है। एडवांटेज क्या क्या है? लोअर कंप्यूटर कॉस्ट है, प्राइसिंग कम हो जाता है, मेंटेनेंस कम हो जाता है, रिड्यूस मेंटेनेंस, परफॉर्मेंस इंक्रीज है, sorry reduce software cost, software updates आपको ऑटोमेटिकली मिल जाता है, अनलिमिटेड स्टोरेज है, स्टोरेज आप कितना भी ले सकते हो, डेटा की रिलायबिलिटी, डेटा आपका जल्दी से लॉस्ट नहीं होगा, डॉक्यूमेंट सभी लोग एक्सेस कर सकते हैं इजीली यहाँ पे, लेटेस्ट, लेटेस्ट वर्जन आपके पास अवेलेबल रहेगा, डिवाइस इंडिपेंडेंट है, लैपटॉप पे एक्सेस करना चाहो, विंडोज डेस्कटॉप पे करना चाहो, मोबाइल पे करना चाहो, ऐसा नहीं है कि आपको अलग-अलग एप्लीकेशन इंस्टॉल करनी है और ये सब कुछ सिंपली इंटरनेट पे काफ़ी इजीली अवेलेबल हो जाता है और एक्सेसिबल है। जस्ट एक यूआरएल के थ्रू सारी एप्लीकेशंस ऑलमोस्ट एक्सेस हो जाता है। हाँ, डिसएडवांटेज क्या क्या है? इंटरनेट कनेक्शन चाहिए आपको, इंटरनेट नहीं चल रहा, आपकी एप्लीकेशन डाउन है, तो सबसे बड़ा डिसएडवांटेज आप कह सकते हो यही है कि अगर इंटरनेट कनेक्शन की डिपेंडेंसी है, तो इंटरनेट कनेक्शन एक हाई स्पीड अच्छा इंटरनेट कनेक्शन चाहिए रहता है। आ, लो स्पीड कनेक्शन के साथ जैसे मैंने बताया आपको अच्छा काम नहीं करेगा। आ, फीचर माइट बी लिमिटेड, चीज़ें लिमिटेड हो सकता है क्योंकि आपके पास फिजिकल एक्सेस तो है नहीं चीज़ों का, तो आप उस पर ज़्यादा कुछ चेंज नहीं कर सकते। हाँ, इंटरनेट कनेक्शन स्लो है तो आपकी स्पीड स्लो हो सकती है। डेटा लॉस्ट होने का चांसेस बहुत कम है, लेकिन cloud पे है तो ऑब्वियसली थोड़ा सा रिस्क रहता है, बट Threat है kind of store data might not be secure. ऐसा नहीं है क्योंकि अब जो जितनी भी कंपनीज आ रही हैं वो काफ़ी ज़्यादा सर्टिफिकेशंस के साथ आती हैं और सिक्योरिटी मेजर्स वो यूज़ करती हैं, तो वो डिसएडवांटेज तो मैं आपके लिए नहीं कहूँगा कि उतना ज़्यादा है। बट ऑब्वियसली cloud पे है तो थोड़ा सा कहीं पर एक थ्रेट होता है कि कहीं कोई यूज़ ना कर ले, मतलब कुछ कंपनीज किसी तरीके से अगर कुछ फ्रॉड ना करें तो। तो वैसे लेकिन जो अच्छे सर्विस प्रोवाइडर्स हैं जैसे अमेजन है, माइक्रोसॉफ्ट है, आप इन पर काफ़ी रिलायबल कर सकते हो, सेल्स फोर्स है, क्योंकि काफ़ी रिलायबल हैं ये लोग, काफ़ी ज़्यादा सिक्योरिटी ऑडिट्स कराते हैं और एक्सेस अपने पास भी नहीं रखते हैं, डेटा आपका इनक्रिप्टेड रहता है तो सिक्योर रहता है। तो आप इन सर्विस प्रोवाइडर के पास अच्छे से जा सकते हो। गूगल भी आपका एक काफ़ी अच्छा सर्विस प्रोवाइडर आता है। तो जो मेजर सर्विस प्रोवाइडर है दोस्तों उसमें आपको aws, एजूरे और गूगल भी है, सेल्स फोर्स है, ये आपके मेजर हैं। और ऑलमोस्ट सेवेंटी परसेंट तो aws ने ही मार्केट कैप्चर किया हुआ है। सो ये आप इन cloud सर्विस प्रोवाइडर के पास जा सकते हो। cloud storage का एग्जांपल जैसे आप स्काई ड्राइव, ड्रॉप बॉक्स या अमेजन का cloud ड्राइव आता है या बॉक्स में आप जा सकते हो और आप डेटा स्टोर कर सकते हो। सो आई होप दोस्तों आपके लिए यूज़फुल रहा होगा ये सेशन और ये वीडियो। उस कुछ आपके कुछ क्वेश्चंस आते हैं, कुछ क्वेरीज हैं तो प्लीज़ do right मी, और मैं आपके क्वेश्चंस का आंसर देने का कोशिश करूँगा जो कुछ क्वेरीज आता है। और अगर आप प्रैक्टिस करना चाहो तो aws के लिए A W S dot Amazon dot com पे जाके आप फ्री टायर का अकाउंट बना सकते हो। वन ईयर के लिए है आपको मिलता है और वन ईयर के लिए आप काफ़ी सारी सर्विसेज इसकी अंडर फ्री टायर यूज़ कर सकते हो। अगर आप देखना चाहते हो कि क्या क्या सर्विसेज अवेलेबल है अंडर फ्री टायर तो A W S dot Amazon com slash free कर दीजिए और उसमें आपको जितनी भी इंपॉर्टेंट सर्विसेज हैं वो सब आपको डिटेल्स मिल जाएगा कि क्या क्या फ्री में अवेलेबल है, डिटेल्स में आपको मिल जाएगा। वैसे ऑलमोस्ट सारी जितनी भी मेजर सर्विसेज हैं वो सब कुछ फ्री टायर के अंडर में मिलती हैं फॉर वन ईयर। इसी तरीके से जो दूसरा एक सर्विस प्रोवाइडर है that is Microsoft Azure, Azure, और इसमें भी आप जा सकते हो। इसके लिए Azure dot Microsoft dot com पर जाइए और यहाँ पे अपना एक फ्री अकाउंट सेटअप कर लीजिए। वन मंथ के लिए आपको यहाँ पे ट्रायल मिल जाएगा और उसमें कुछ क्रेडिट आपका अमाउंट मिल जाता है, I think two hundred dollars मिलता है और उसको आप यूज़ कर सकते हो और उसके बाद आप सारी सर्विसेज को एक्सेस कर सकते हो। तो थैंक्स दोस्तों, थैंक यू फॉर वॉचिंग। और अभी तक अगर चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है, लाइक नहीं किया है तो लाइक पे क्लिक कर देना, शेयर कर देना अपने फ्रेंड्स के साथ में और सब्सक्राइब कर देना ताकि चैनल अच्छे से बढ़े और आप लोगों का प्यार ऐसे ही मिलता रहे। थैंक यू दोस्तों, thanks for watching and I will come with you with another video soon. Thank you.